नमस्कार जी मैं हो पुनीत आप देख रहे स्टो पीटीसी प्रोग्रम में आपका तही दिल से स्वागत करती हूं और एक बार फिर से हाजर हैं आपके सामने एक और नया शो लेके कोशिश रहती है कि रेगुलर आएं आपके सामने लेकिन वक्त जो है वो साथ नहीं देता ल यह तो फिर S2OPD इसी मंतव के साथ और इसी टार्गेट के साथ चलता है और जब नियत अच्छी हो तो सब अच्छा होता है तो यह जो नीचे नमबर है यह आपके लिए है टेलिफोनिक अपॉइंट्मेंट हो क्योंकि जो पहली बार शो देख रहे हैं उनको बताना पड़ अपने बारे में किसी और से पूछने की जरूरत नहीं पड़ती है गुर्ड़क रिपोर्ट से आपको सब कुछ जो है वो क्लियर हो जाता है जो बहुत जादा पैसे खर्श करते हैं और सारा कुछ जो उपाए है वो हाथ से लिखे जाते हैं बहुत सारी चीजे ऐसी हैं उस उसमें एहसास है उसमें जजबात है उसमें सच है उसमें विश्वास है उसमें बहुत कछ है तो आज हम बात करेंगे राहू की डरना नहीं है बहुत सारे लोग राहू से डर जाते हैं कि राहू राहू खराब तो सब खराब तो राहू खराब होता कैसे है खराब हो तो सही काई से होता है इस अभी बार हम बात करेंगे पहले स्वागत करते है बहुत-बहुत स्वा-गद्छ वोसक्राइब नेची ने अश्क्राइब तो सुनील जी बहुत बार ऐसा होता है कि जब मतलब किसी के भी वैसे और चीज बुरी हो जाती है तो इन्सान वैसे ही कहते मेरा त तो मतलब यह तो एक टाइग लाइन नहीं बन गई है कि मेरा तो राहू ही खराब है तो बेसिकली यह जो राहू खराब होना यह इतना जैनरिक हो गया है कि हर किसी को लगता है कि जो अगर कुछ बुरा है तो राहू ही खराब है क्या राहू इतना बुरा है मैं हसा इसलिए ब कलियोग रहो के अधीन है तो बात रहो की कर रहे है पुनीजी हमने बहुत एपिसोड की है रहो के उपर लेकिन जतना बोलेंगे उतना ही कम है रहो इतना बड़ा इसके अंदर इतना कुछ है कि जतना बोला जाए उतना ही कम है राहू आपकी लाइफ में बहुत अच्छा भी करता है और राहू बहुत आपकी लाइफ में खराब भी करता है अच्छा इतना करता है कि खरबो पती बनाता है और बुरा इतना करता है कि रोड़ पती बना देता है ये दोने चीज़े राहू के अधिनाती है राहू obsession है राहू वो है जिसको हर वो चीज चाहिए जो उसको पसंद आ गई जिस पे नज़र डाली वो चीज में को पसंद आ तो मुझे चाहिए जैसे मर्जी चाहिए यह है राहू अच्छा राहू आपको इतना कुछ देता है इतना कुछ देता है कि आप संभाल नहीं सकते इतना कुछ देता है खरब पती रहू बनाता है कुरब पती शनी और खरब पती रहू जिसकी सीमा ही कुना हो रहू वो करवाता है रहू गलत काम करवाने पे आजाए तो ऐसे काम करवा देगा, जिसकी सीमा ही नहीं होगी, खांधान में किसी ने ऐसा नाम खराब नहीं किया होगा, जो उस बच्चे ने कर दिना है, जिसका राहू खराब अब आप कैसे फेचानेगी किacy आपका राहू कैसे है, आप कैसे आपके दिमाग के अंदर ऐसी चीज़े भर देगा कि आपको वो हर चीज़ चाहिए होगी जो आपको पसंद आएगी रहू इस प्रविति का प्लेनिट है कुंडली के अंदर सबसे खतरनाग योग रहू का क्या होता है स्कॉर्प्यू राशी में रहू का बैठना और अश्ट ना जाते हैं वो काम जो समाद से हटके हो वो काम जो बाउंटरिस से हटके हो रहू बाउंटरिस तोड़के बाहर निकलना सिखाता है शनी बाउंटरिस से बाहर नहीं आने देता वो एक बॉक्स है उससे बाहर नहीं आने देता रहू आपको बाउक्स इसको तोड़के तोड़के बाहर निकलना, जो काम करवाता है, वो रहो के अधीन आता है, एक फैमिटी, एक परिवार, जिसके जहाँ एक बच्चाowana चाहा है, लेकिन शाधी वहां करना जाता है, जो आपको लगughे है कि आपके कास्ट के ब्राबर नहीं है, उची है, छोटी है, वो बात की ब इन्सान वो बडे आसानी से कर जाता है। रूटीन में कर जाता है, कि ये तो कोई बड़ी बात नहीं कमपनियां लोग खोल के बैठ जाते हैं और वो कमपनियां लोग को सेल इसबारती है ऐसा काम रहू करवाता है क्योंकि रहू अच्छानक आपकी लाइफ में जो हैपनिंग होती है उसको रिप्रेजेंट करता है आपके एक हांदन में किसी ने लिमिट ना तोड़ी हो वो दोनों चीज रहू के अधीन है लिमिट रोना और रिकॉर्ड रोना दोनों रहू के अधीन है रहू ही लोट्री लिगवाता है रहू ही पंचब भावे बैठके लोट्री लिगवा देता है रहू के बिना चेक कर लेजेगा किसी की लोट्री लगी हो किसी की भी लोट्री ल मिलेगी जो आप बहुत ही जदा आपको अंदर से खुश कर देगी और उसका जो टेस्ट आप शेद भूलना पाऊ ऐसी खुशी राहू दे देता है चपड़ फार के राहू इसलिए कहते हैं कि चपड़ फार के देता है राहू क्योंकि राहू करक का राहू गड़बर करता है mental disturbance करियेट करता है मदर के होते हुए इंसान कामयाब नहीं हो सकता ये एक secret है लियो का सिंग का राहू आपको arrogance दे देगा मेरे जैसा कोई भी नहीं है मैं सबसे best हूँ क्योंकि राहू दुआ है राहू एक ऐसी चीज़ है जिसने एक दुआ करियेट करना है सचाई से कोसो दूर है दुआ करियेट करना है मेरे जैसा कोई नहीं है सूरे है सूरे राजा है सूरे रोयल्टी है जो रोयल्टी है ये सूरे कदीर है रहु जहां बैठेगा, तो इनसान को लगेगा मेरे से यह dużo Crispy कोई नहीं है क्योंकि झो लियो राशी है, यह एक किंगली राशी है एक बहुत बोड़े राजा की राशी है महाराजा की राशी है वहां रहु बैठके ब्रहम प्यदा करता है कि मेरे जैसा कोई नहीं है राहू छटे घर में अच्छा माना गया नैच्रल घर है राहू का कहते हैं ऐसे इसे इसे इसान के जतने मरी दुश्मन हो ये इसान कभी हारता नहीं है end of the day सारे करजे दुनिया के अपने खतम करके जाता है ऐसे नहीं जाता दुनिया से तुला का राहू रिलेशन्शिप में गड़वड़ खड़ी करता है रिलेशन्शिप में शक पैदा करता है ये हर केस में नहीं होता लेकिन मैकस्मिम केस में हो जाता है जब कुंडली में मेरे पास मैच्पेंग गिले आती है अगर साथ नमबर में राहू हो तो यह रिलेशन्शिप के ओपर अटैक करेगा ही करेगा आपके रिलेशन्शिप स्मूद नहीं होने जा क्योंकि राहू नेगटिविटी है इसने रिलेशन्शिप साथ नमबर राशी रिलेशन्शिप की राशी है तुला राशी रिलेशन्शिप की राशी है यहाँ पे रहू बैटके रिलेशन्शिप को जो है इसका पूरा खराबी करता है और पूरा बैंट बजाता है कि स्कॉर्पियो का राशी यानि कि वरिष्चक राशी नीच राशी यहां पे यह मंगल की राशी है राहू यहां के बहुत करवट करता है societal tendencies यहां पे राहू करिट करता है tendencies, करवाता नहीं है feeling देता है इंसान over emotional होता है क्योंकि जो चीज पाना चाहरा है तो वो होती नहीं है और इंसान जो है स्कॉर्पियो की शमिशान घाट की राशी है यहाँ पे बैठके राहू हर वो उल्टा सेदा काम करवाएगा जो समाज से बिलकुल डिफरेंट होगा जो समाज से समाज के अधीन नहीं होगा लिमिट से बाहर होगा नशा यह राहू करवाता है खास करके स्कॉर्पियो राशी ऐसा इंसान सोचता नहीं है कुछ गलत करने लगा कि मेरे घरवानों का क्या होगा मेरे परिवार का क्या होगा वो कुछ नहीं सोचता उसको बस अपना वो चीज़ पूरी करनी है जो उसके दिमाग में आ चुकी हुई है क्योंकि राहू का दिमाग से कोई लेना दिना नहीं है राहू का दिमाग से इसलिए लेना दिना दिना नहीं है क्योंकि इसने मन में जो आएगा वो करेगा सोच दूर दूर तक इसके आसपास नहीं है धनू में राहू आके थोड़ा सा कंट्रोल हो जाता है क्यों ये गुरू की राशी है गुरू से बड़े बड़े सीधे हो जाता है तो गुरू से थोड़ा सा राहू ढरता है यहां पे आके उतना नुक्सान नहीं करता जतना यह आठ नमबर राशी में कर जाता है हलागि यहां पे भी नीच का माना गया है लेकिन कहीं न कहीं थोड़ा सा मैं comparatively कहूंगी 10% Scorpio से कम result देता है खराब लेकिन खराब तो देता है 10 number Capricorn का रहू Makarashi का रहू इंसान के अंदर अपने काम को लेके dedication पैदा करता है बहुत dedication पैदा करता है अंदा धुन काम करता है इस इंसान के back of the mind काम ही चल रहा होता है एक चीज़ का ध्यान रमेशा रखेगा रहू जहां बैठा होगा कुंडली के अंदर आपके वो आपके जिंदेगी का area of focus होगा आपके दिमाग में वो चीज़े हलवाग चलती होगी रहू 11th house में 11th राशी में खास करके कुंब राशी में इस चाओं को बढ़ा देता है हर चीज़ चाहिए गाड़ी चाहिए बढ़िया कपड़ा चाहिए brand का पूरा tag line जो है दिमाग में चप जाती है हर चीज ब्रैंड में चाहिए गाड़ी चाहिए तो वो बहुत high brand की चाहिए कपड़ा चाहिए वो ब्रैंडी डोनर चाहिए बाइक लेनी है तो वो भी कोई 5-7 लाख पूरी वो पसंद आएगी चीज़े चाहिए हर चीज बहुत अच्छी चाहिए सुन्दर से सुन्दर चाहिए मीन का राहू मीन का राहू सेटल्मेंट देता है कहां की फॉरं की क्योंकि यहां पे उब्सेशन हो जाएगा फॉरं को लेके मुझे फॉरं जाना मुझे फॉरं जाना वहां सेटल्मेंट होगी और वाकरी वे करवा भी देता है राहू आपको फॉरं बेजने में बहुत ज़़ादा रोल अदा करता है कि हम एपिसोड करेंगे इसमें फॉरं सेटल्मेंट का यहां अप्रोड सेटल्मेंट का पूरा का पूरा आपको मैं इन्फिमेशन दूँगा कौन जा सकता है कौन नहीं जा सकता है कौन जाके वापिस आ जाता है कौन जाके वहाँ पे कुछ तिर काम करके वापिस आता है कौन वहाँ पे रह जाता है कौन NRAI बन जाता है कि नॉन रेजिटल इंडिल जो टैग लगता है वो किसको लगता है वो राहू ही इसमें इन्वाल्व होता है और सबसे खतरनाक सिंग राशी का जो राहू है जहां बैठा होता है यह खरावी करता है बाकियों को नुक्सान किता है। हाँ, obsession जरूर देता है जहां बैठेगा वहाँ उस घर के लिए obsession जरूर देगा। अगर चौथे राशी में बैटा हुआ है, करक में बैटा हुआ है, तो गाड़ियां का लोग बहुत शोकीन होते हैं, इनको गाड़ियां चेंज करने की बहुत प्रवेति होती है, लॉस में बेच देंगे, गाड़ी लेंगे, अपना शौंक पूरा करेंगे, लॉस में बेच लेकिन गाड़े का शौंक कभी खतम नहीं होता, बाइक्स का शौंक खतम नहीं होता, घर बनाना ऐसा है इनसान को, एक चीज़ और करता पड़ेगा ये ग्रहों की कुछ important होती है एक ग्रहों की कुछ nature होती है जो आपके साथ मैं आज करती है राहू को ठीक करने के लिए बहुत सारे उपाए हैं आज हम जो episode कर रहे हैं ये सिर्फ यह नहीं है कि राहू क्या करता है ये भी मैं बताऊंगा कि राहू को ठीक करन आपके हाँ ने के इससना है आपके मूँपे आपका उगा मेरे मुपर मेरा बहुत अच्छा पॉलिटिशन बनता है बहुत अच्छे अच्छे वाले करता है बहुत अच्छे अच्छे स्पीच देता है लोगो उसकी स्पीच पसंद आती है काम वो जैसा भी करे लेकिन उसकी जो पबलिक जो फिगर होती है जो पबलिक फेस होता है वो बहुत अच्छा होता है क्योंकि राहू ने वो वो चीज़े बलबादी नहीं है जो एक्चल में चाहे हो या ना हो वजूद हो क्योंकि राहू दुआ है राहू एक सिर्फ ब्रह्म है एक्चल में राहू की एक्जिस्टन्स नहीं है राहू सरफ ब्रह्म बनाता है आपके लाइफ में आपकी लाइफ में जो एक दूहां करियेट करता है सोच करियेट करता है वजूद नहीं है देखेगा नहीं परचाई है देखेगा नहीं लेकिन परचाई है तो राहू पॉलिटिक्स में अगर पॉलिटिकल केरियर अपना बनाना है तो राहू कुनली में बहुत मजबूत होना चाहिए अच्छे मजबूत राहू वाले पॉलिटिकल केरियर बहुत अच्छा बनाते हैं बहुत दूर तक काफी अब तक उसका काफी अपर लेवल तक उनका जो प्लिटिकल करेट जाता है और ऐसे लोग मेरे पास केबर प्लिटेशन आते हैं तो सीधी नज़र सबसे पॉलिटेशन कभी भी आएगा सीधी नज़र राहू पे जाएगी करमेश आपका शनी शनी का है वादा शनी का है वादा पूरा करना शनी का है लिमिट्स शनी के आपको कहते हैं कि आपने जो वादा किया उसको पूरा करो जब वादे पूरे नहीं होते एक सरकार आती है वादे पूरे नहीं होते दूसरी सरकार आती है वो जब वादे पूरे नहीं होते है अगरी सरकार आती है तो यह जो बैलंस है ऐसे ही उपनीचे होता रहता है क्योंकि राहू आपसे वादे करवाएगा शनी आपको कहेंगे कि आप इसकी जो आपने कमिट किया उसको पूरा करो तो ही आप दुबारा वापिस आते हो अगर नहीं करते हो तो आपको लोग जो है अटा दते हैं जो पॉलिटिशन होते हैं चोटे होते हैं बड़े होते हैं वो हट जाते हैं तो अगर राहू मजबूत है तो पॉलिटिकल करियर आपका बहुत अच्छा हो सकता है तो मुझे लगता है कि अगर बाकी लोग भी कुछ एस्ट्रोजी की बाते करते हैं तो इतनी गहन बात जो है वो कोई भी नहीं करता क्यूंकि करियर आजकल हर कहीं है पॉलिटिक्स में आने वाले जो आजकर लड़के हैं नौजवान हैं और लड़कियां भी बहुत सारी ऐसी हैं जो पॉलिटिकल उसमें अपना करियर जो है वो बनाना चाहती है तो political scenarios जो है चल भी वैसे रहे हैं बहुत सारे नौजवानों को इस बार importance भी जो है बहुत जादा मिल रही है चाह रहे हैं कि नए ने चहरे जो है वो सामने आए और बहुत अच्छा कर भी रहे हैं बहुत सारे नाम हैं यहां पर नाम गिनवाने नहीं है क्योंकि यह पॉलिटिकल शो नहीं है लेकिन राहु जो है राहु जो है वो इसमें जरूर हल्प करता है गुद्लक रिपोर्ट के उपर आते हैं यह गरिमा भर्दवाज हैं पंजी गोवा से और यह कहरी है कि मुझे नए इन्वेस्टमेंट करनी है एक ड्राइफ्रूट शॉप में मुझे वो शॉप लेनी है तो क्या मैं ले सकती हूँ आप मेरी गुद्लक रिपोर्ट मुझे को yes no करूँगा या जो period आप के लिए अच्छा होगा वो आपको लिख के दूगा कि कौन से period में काम स्टार्ट के होगी काम स्टार्ट करने के लिए कोई भी सबी के लिए कोई वीवेंट शुरू करना हो मुहूरत की बहुत ज़्यादा importance है किस मुहूरत में आप काम कर रहे नहीं है वहम नहीं है लेकिन महुरत बहुत जो है काम करते हैं अच्छे महुरत में आपके जो related जो महुरत होता है उसमें अगर आप काम करते हैं तो उस काम की काम या भी बहुत जादा बढ़ जाती है तो उसमें आपको मैं टाइम निकाल के दूँगा कि स्पिरेट में आपक करना चाहिए वाट सोब्सक्राइब निकाल कि कुछ दिन अपवेट कीजेगा रिपोर्ट आपको आईगी तो आप अपना जो आगे नेक्स दिसिजन लेजिए तो अभी बहुत सारे डिसीशन ऐसे होते हैं जो कि कुंडली देखने के बाद ही लिये जा सकते हैं तो आपकी जो कुंडली है वो देखेंगे फिर उसके बाद वो जो डिसीशन है कि आपको ये काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए अगर रुक के करना चाहिए या भी करना चाहिए ये सारे जवाब जो है वो आपको मिल जाएंगे अब जो जिसमें कि टिप जो है टिप आफ तो डे भी श एक तो घर के अंदर थोड़ा सा महाल रिलीजिस कीजिए, सुबे आप जिस भी धरम को बिलॉंग करते हैं, उनके भजन, जो भी आपके रिलीजिस, जो भी आपके रिलीजिस हैं, उसका किर्तन अपने घर में लगाया कीजिए, सबसे पहला काम, मॉर्निंग में, सोय होए बच पेसे कि शौटेजी आजाएगी कि आपका चलता है काम घर का서 construction कर रहे हैं, वज़ा ऐसे बनेगी, आपका काम रुक जाएगा, यह राहू खराब की निशानी है, राहू खराब हो, घर के अंदर कबूतर बहुत आते हैं, लोग कबूतरों को दाना डालते जाते हैं, अपने घर की छट पे कबूतरों को दाना नहीं डाना चाहिए, राहू खराब की निशानी होते हैं, कबूतर चट के उपर, क्योंकि यह पितर दोश का भी एक बहुत बड़ा सिम्टम है, कि आपके कुंडली के अंदर पितर दोश हो, यह राहू खराब हो, क्योंकि यह स्मेल डिटेक्ट करना मुश्किल हो जाते हैं, गटर्ग की स्मेल जो होती है, यह ऐसी स्मेल एक फीज होती है घर के, किसी ने किसी पोर्शन में, किसी एरिया में, यानि कि राहू खराब है, तीन उपाई, यह कीजिए, राहू आपका ठीक हो जाएगा, लेक्टोनिक्स रिमूब कर दीजिए, यह तो आपको मैंने देती है, गाइडन्स, आप चीटियां हैं, लाल तो उनका कुछ हल कीजिए, ना मारगे कुछ दाना डाल के उनको, यह कुछ डाल के उनका फूड उनको घर से बाहर निकालिए, नमबर वन, क्या करना है, बुदवार को अपने घर का वाश्रूम खुद साफ किया कीजिए, बहुत इजी उपाई है, खुद साफ किया कीजिए, बुदवार को, और बिल्कु ट्राइ किया कीजिए, पहरे उतरते हैं, हार उतरते हैं, जहां वो डंप करते हैं, वहां डाल के आईए, नमबर तीन, राहू खराब हो, तो गुमेद लीजिए, चार, दो तरह के गुमेद होते हैं, एक होते हैं, डालने वाला, एक होता है, परवा करने वाला, पानी में परवा करने वाला, वो तो तेन बार कर लिए राहू बैनस हो जाएगा घर से घंदगी निकालिए लیک्तोनिक चरुका हो यह निकालिए राहू बैनस हो जाएगा और आप कम से कम राहू के negative effect जो है वह आपके life में और आपके घर में खतम हो जाएगा जी तो राहू के बारे में इतनी सारी information आपको इसी episode में मिल गई है एक ही episode में इतनी सारी information मिल गई है तो ये jackpot वाली बात होती है तो कब मैं अपनी कुंडली में ये खुद चेक कर पाऊंगी कि मेरा राहू जो है वो सही है या नहीं है यानि के course कब आएगा पनी जी थोड़ा सा काम बाकी है और जल्दी announce करेंगे क्योंकि ये बहुत बारीकी वाला काम है हर चीज का ध्यान अखा जा रहा है volume 1 ही अभी ready हुआ है volume 2 पे अभी काम शुरू नहीं हुआ volume 1 अभी खतम कर रहा हूँ जल्द ही आगे जो आपके लिए कम से कम ये मेरा जो course है specially उने astrologers के लिए है जो seriously इमानदारी के साथ सीखना चाते हैं जो इमानदारी के साथ जोतिश को समझना चाते हैं और इसके बाद practice करके लोगों की help करना चाते हैं ये course उनके लिए है specially उनके लिए डिजाइन किया है आज तक नहीं हुआ था बहुत सालों में मैं नहीं कर पाया लेकिन कुछ समय मिला जिसमें मैंने शुरू किया थोड़ी दे रहेगी खत्म होने की ये आप course जब पढ़ेंगे astrology समझेंगे तो समझने के लिए थोड़ी सी वेट कीजिए ये booking जल्दी से हम शुरू कर देंगे तब तक आप थोड़ा सा वेट कीजिए क्योंकि ये बड़ी प्यारी चीज है मैंने अपने जिन्दकी का तुज़र्बा डाला है experience डाला है इसके अंदर कुछ logics डाले है इसके अंदर कुछ बहुत बड़े अच्छे-च्छे astrology जो हैं authors रहे हैं बहुत तगड़े जो बहुत बड़ी astrology करते थे उनके जो है references डाली गही है so आपको बहुत help करेगा so आपको हर चीज बारीक चीज की information देलाएगा हर बारीक चीज के साथ रूबरू कराएगा क्या चीज किस घर से कब देखी जाती है कोई client आपके सामने बैठे तो आपको हर चीज का answer जैसे मैं हर चीज का answer दे रहता हूँ आप भी इतने सक्षम हो जाएं कि आप confused नहों कि मैं कहां से देखूँ कैसे देखूँ हल कैसे दूँ क्योंकि हल देना सबसे मुश्किल काम है solution देना सबसे मुश्किल काम है और हल कौन देता है इसको knowledge होती है knowledge कहां से आएगी इस course में पढ़ेंगे आप यह knowledge आप गेन करेंगे फिर आप लोगों को help करेंगे फिर आपका नाम भी होगा कि हां किसी से astrology सीखी थी और किसी ने सिखाई थी और किसी की हमने help की तो फिर थोड़ा सा इंतिजार और है क्योंकि जब कोई अच्छी बात होनी होती है तो उसके लिए सब्र जो है वो रखना पड़ता है अब यही कोशिश करें हूँ आप भी अपना ध्यान रखिए धन्यवाद